Hi everyone, welcome back to Innoskrit. In the last video we discussed the approach of breadth first search algorithm. In this video we'll be talking about the code implementation of that, right? तो बहुत सिंपल सा है, ठीक है। आपको मोस्ट ऑफ द चीजें आती होंगी पहले से ही, और जितना हमने सूडो कोड में कवर किया था वही एक बस कोड में उसको कन्वर्ट कर देना है। देखो सबसे पहले मेन फंक्शन को देखते हैं, एक कोड को ध्यान से समझते हैं, उसके बाद सिंपल है चीजें, बाकी लैंग्वेजेस का कोड मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, not a big deal, but इस वाले पे आप फोकस करके देखो। Either you, uh, do the code in Java or Python or whatever in language, like, but just focus on that particular code because मैं steps को discuss करूंगा। आपको इस तरीके से जिसका लिस्ट गिवन होगा, आपको एक n की वैल्यू गिवन होगी, आपको सोर्स नोड गिवन होगा, राइट। अब यहाँ पे मैं फंक्शन कॉल करूंगा ब्रेथ फर्स्ट सर्च और ये तीनों चीजें पास कर दूंगा, एजेस, n की वैल्यू एंड सोर्स नोड, ठीक है। Now let's go to this breadth first search function. देखो ब्रेथ फर्स्ट सर्च फंक्शन में मेरे लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्या है कि जो भी मेरे को सेट ऑफ एजेस गिवन है उससे मैं अपना Graph बनाऊं, राइट। इसलिए मैं एक फंक्शन कॉल कर रहा हूं बिल्ड Graph, और ये बिल्ड Graph आपको पहले से ही आता है, मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया, ये को एग्जैक्टली सेम है, मैंने कोड को कॉपी पेस्ट किया है यहाँ पे, ठीक है। तो मैंने बिल्ड Graph किया, इससे मुझे क्या हुआ कि वो Graph मिला, राइट। Graph मिलने के बाद मैंने सी प्लस प्लस के अंदर क्यू क्रिएट करी, मैंने एक विजिटेड एरे क्रिएट करा बुलियन टाइप का, जिस, जो कि एन साइज का है और सारी वैल्यूज उसके अंदर फॉल्स है इनिशियली, और मैंने एक अपना आंसर एरे क्रिएट किया which is a BFS answer, जिसके अंदर मैं अपना आंसर को स्टोर करूंगा। फिर मैंने आपको दो स्टेप्स बताए कि सबसे पहले आप क्यू के अंदर अपनी सोर्स नोड को पुश कर लो एंड then आप विजिटेड मार्क कर दो अपनी सोर्स नोड को, तो मैं विजिटेड ऑफ सोर्स को ट्रू मार्क कर दूंगा। उसके बाद जब तक मेरा क्यू एम्प्टी नहीं हो जाता मैं क्यू से अपना फ्रंट एलिमेंट को डिलीट करूंगा। अगर आपको क्यू की फंक्शनैलिटी नहीं पता है तो आप क्यू के बारे में प्लीज जाके पढ़ो। क्यू से हमेशा एलिमेंट डिलीट होता है, फ्रंट से ऐड होता है लास्ट में, राइट। तो इसलिए हम क्यू से फ्रंट का एलिमेंट निकालेंगे। तो just get the element, front element from the queue, उसको मैं करंट बोल रहा हूं, और जैसे ही मैं करंट एलिमेंट को गेट कर लूंगा उसके बाद मैं उसको डिलीट कर दूंगा। सी प्लस प्लस के अंदर आप जो क्यू डॉट पॉप फंक्शन होता है वो वैल्यू को रिटर्न नहीं करता है, सिर्फ डिलीट करता है। इसलिए मुझे रिटर्न वैल्यू अगर चाहिए तो क्यू डॉट फ्रंट कॉल करना होगा। तो मैंने क्यू डॉट फ्रंट कॉल किया, मेरे को करंट एलिमेंट मिला। जैसे ही मुझे करंट एलिमेंट मिलेगा मैं इसको बीएफएस के अंदर ऐड कर दूंगा, राइट। तो मैं पुश बैक कर दूंगा अपने करंट एलिमेंट को बीएफएस आंसर के अंदर। अब इसके बाद नेक्स्ट का जो नेक्स्ट स्टेप है, मेरा नेक्स्ट स्टेप है कि जितने भी करंट के नेबर्स थे मुझे उस करंट के नेबर्स को एक्सप्लोर करना है। तो कैसे करूंगा कि Graph के करंट पे जो लिस्ट है उस लिस्ट को गेट करो और उस लिस्ट के अंदर जितने भी नेबर्स है एक एक करके उस पर ट्रेड करो। अगर वो नेबर विजिटेड नहीं है तो उस नेबर को क्यू के अंदर ऐड कर दो और उस नेबर को विजिटेड ट्रू मार्क कर दो, राइट। उस नेबर को ट्रू मार्क कर दो and then finally we will return the BFS answer. So this is the algorithm in our C plus plus language and let's simply talk about now Java. तो बाकी चीजें सब सेम है, मैं सिर्फ एल्गोरिथम वाले पार्ट पे फोकस करता हूं। मैंने देखो यहाँ पे list of list of integer graph को रिसीव किया, मैंने यहाँ पे क्यू ऑफ इंटीजर एक क्यू बनाई, क्यू आप जावा के अंदर क्यू आप ऐसे बनाते हो। फिर मैंने एक बुलियन विजिटेड एरे बनाया एन साइज का, फिर मैंने एक आंसर एरे बनाया, बीएफएस आंसर एरे बनाया एन साइज का। उसके बाद मैंने यहाँ पे क्यू के अंदर ऐड किया अपने सोर्स नोड को, मैंने विजिटेड मार्क किया सोर्स नोड को। उसके बाद मैंने एक इंडेक्स वेरिएबल लिया क्योंकि यहाँ पे हमें एरे को, अ, रिटर्न करना है और एरे में मैं डायनेमिकली एलिमेंट्स को ऐड नहीं कर सकता जावा के अंदर, राइट। उसके लिए मेरे को लिस्ट ऑफ इंटीजर लेना पड़ेगा, बट अगर रिक्वायरमेंट इंटीजर एरे रिटर्न करने की है जो कि मोस्टली होगी लीट कोड पे, राइट, तो इसलिए हमने यहाँ पे इंट एरे ही लिया है, ठीक है। हम काफी सिमिलर रखेंगे अपना कोड स्ट्रक्चर जो कि लीट कोड पे फॉलो होता है, ठीक है।
और यहाँ पे जब तक क्यू एम्प्टी नहीं हो जाती मैं क्यू से डिलीट करूंगा। अब देखो जावा के अंदर जो पॉल फंक्शन होता है वो डिलीट भी करता है और रिटर्न भी करता है, इसलिए यहाँ पे अलग से पीक एलिमेंट या फ्रंट एलिमेंट को गेट करने की जरूरत नहीं है। तो आपने क्यू से डिलीट किया, डिलीट, डिलीटेड एलिमेंट आपको मिला, आपने उस डिलीटेड एलिमेंट को इंडेक्स पे स्टोर कराया और इंडेक्स को अगले एलिमेंट के लिए इंक्रीमेंट कर दिया, राइट। और अब, अब करंट के नेबर्स आपको गेट करने हैं, तो कैसे गेट करोगे करंट के नेबर्स? तो Graph से मैं बोलूंगा कि Graph करंट से मेरे को लिस्ट दे दो, राइट। तो Graph डॉट गेट करंट, ये एक लिस्ट है, उस लिस्ट के हर एक नेबर पे मैं इटरेट करूंगा ऐसे फॉर लूप लगा के, और अगर वो नेबर विजिटेड नहीं है तो उस नेबर को ऐड करूंगा क्यू के अंदर एंड विजिटेड मार्क कर दूंगा उसको। And this process will keep on happening until the queue becomes empty, है ना। और लास्ट में बीएफएस आंसर को अपने रिटर्न कर देंगे। सिमिलर कोड आपके पास पाइथन में भी है। पाइथन का कोड तो बहुत ही ज्यादा आसान है, पाइथन वाले एकदम समझ जाएंगे, राइट। मैंने Graph को गेट कर लिया, उसके बाद मैंने क्यू बना ली। क्यू बनाने के लिए आपको डीक्यू लिखना होता है, एक चीज भूलना मत, डीक्यू यूज करने के लिए आपको ऊपर इंपोर्ट करना पड़ता है, from collections import DQ, right. उसके बाद आपने तीन चीजें बना ली, ये क्यू बना लिया, विजिटेड एरे बना लिया, सारी वैल्यूज फॉल्स कर दो, एन साइज का एरे बनाओ, एक बीएफएस आंसर ले लो, डायनेमिक एरे, राइट। उसके अंदर क्यू के अंदर अपेंड कर दो सोर्स नोड को, विजिटेड ऑफ सोर्स को ट्रू मार्क कर दो, और जब तक आपके पास क्यू अवेलेबल है तब तक आपको ये प्रोसेस करना है। क्या करना है कि क्यू से डिलीट करना है। अब देखो पाइथन के अंदर फ्रंट से एलिमेंट को डिलीट करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, Q dot pop left, right. तो आप पॉप लेफ्ट फंक्शन कॉल करोगे, उससे आपको करंट एलिमेंट मिलेगा। आप बीएफएस आंसर में अपेंड कर दो अपने करंट को, और Graph के करंट के जितने भी लाइक Graph में Graph के करंट पे जो वैल्यूज पड़ी होंगी वो करंट के नेबर्स होंगे, तो उन सारे नेबर्स को उठाओ, उस पर इटरेट करो, और अगर नेबर विजिटेड नहीं है तो उसको क्यू के अंदर ऐड करो और उसको विजिटेड को ट्रू मार्क करो, right. And at last we will return the BFS answer. तो ये आपकी बीएफएस एल्गोरिथम है, right. I hope you have understood the code in all the three languages. Time and space complexity मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं लास्ट वीडियो में। So this is it for this video. See you in the next video. Till then bye bye.